Akashvani दिल्ली से प्रस्तुत है कार्यक्रम स्वास्थ्य पत्रिका हमारी सेहत।
स्वास्थ्य पत्रिका हमारी सेहत के सभी श्रोताओं का हार्दिक स्वागत। स्वीकार करें Shalini Mittal का नमस्कार। श्रोताओं, मानसिक स्वास्थ्य भी उतना ही आवश्यक है जितना शारीरिक स्वास्थ्य। भावात्मक लक्षण सकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही हो सकते हैं और कई स्थितियों से प्रभावित भी हो सकते हैं। चिंता, निराशा, हताशा, लोगों से या समाज से उम्मीद कई बार अवसाद को जन्म देती है। कैसे हम मानसिक रूप से स्वस्थ रह सकते हैं, आइए जानते हैं मास्टर Sh Rajesh Kamra से, जो Life Coach और Motivational Speaker भी हैं।
मानसिक समस्याएं, देखो समस्या जीवन में क्यों है, पहले हम समझें समस्या क्या है, क्योंकि मानसिक यानी माइंड, हमारा जो ये शरीर बना है परमात्मा से रचना हुई है, ये जो रचना हुई है ईश्वर से, जिसमें माइंड है, ब्रेन जिसको कहते हैं, दिमाग, जो इस शरीर का न्यूक्लियस है, क्योंकि इस शरीर में जो भी हो रहा है, चाहे हम आंख से देख रहे हैं, कान से सुन रहे हैं, नाक से कुछ स्मेल ले रहे हैं, जीवा से स्वाद ले रहे हैं, कोई स्पर्श ले रहे हैं, ये सारा जो कैसे मालूम पड़ता है, सिग्नल कौन दे रहा है? ब्रेन, माइंड। अगर ये माइंड जो सा है ईश्वर ने दिया, इस शरीर के सारे जितने भी अंग हैं उनसे जो भी हमें रस मिलता है, जिसको हम इंद्रिय रस कहते हैं, सेंसेस, तो ये जो दिमाग जिसको माइंड कहा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट जो है शरीर का है। अगर ये नहीं है तो ना देखने का मजा, ना सुनने का मजा, ना सुगंध का, ना जीवा का रस, ना कोई स्पर्श का, तो फिर जीवन क्या रह गया। तो इसलिए जो माइंड है ये बड़ा ही, जो कहा कि इस शरीर का न्यूक्लियस है कह सकते हैं, जिसके इर्द गिर्द शरीर चल रहा है। इस संसार का आनंद मौज लेने के लिए जो ये शरीर आया संसार में, हम वो नहीं जान पाए। और जान लेते कि ये शरीर रचना जो इस रचयिता की जिसने परमात्मा ने बनाया, तो फिर समस्या ही नहीं रहेगी। समस्या किसने बनाई? जब हमने एक दूसरे के साथ कहीं पर सुपीरियरिटी और इंफीरियरिटी का काम शुरू किया कि इसके पास ज्यादा है, मेरे पास कम है, ये ज्यादा जो सा है पढ़ा लिखा है, मैं कम पढ़ा लिखा हूं, ये मेरी सुनता क्यों नहीं है, मेरी मानता क्यों नहीं है। तो जो एक्सपेक्टेशंस, इच्छाएं जो संसार में हमने की, वो इच्छाएं कुछ गलत नहीं है, क्योंकि इस जीवन को चलाने के लिए, खेल को खेलने के लिए शरीर के कहीं ना कहीं इच्छा जरूरी है। इच्छा ना होती तो मैं यहां ना आता, इच्छा ना होती तो मैं कहीं जाऊंगा ही नहीं, कुछ करूंगा ही नहीं। तो इच्छा के बिना तो जीवन अधूरा है। इच्छा कह सकते हैं कि इस संसार में चलने के लिए इंजन है, अगर इच्छा ही नहीं होगी तो हम कुछ करेंगे ही नहीं। तो इच्छा ठीक, पर इच्छा में जो मिल रहा है सामने फल, कर्म जो किया हमने फल मिल रहा है, उसका ना मिलना और फिर दुखी हो जाना, परेशान होना, अशांत हो जाना, ये जो है कहीं पर समझना जरूरी है। जब ये समझ आ गया कि भाई मैं यहाँ आया हूं संसार में खेल खेलने के लिए, जन्म से आया मृत्यु तक का खेल है, मृत्यु होगी, शरीर मिट्टी होगा, फिर से मैं वापस चला जाऊंगा एक ही जगह पर। आशा, इच्छा ठीक खेल के लिए जरूरी है, पर उसके बाद नहीं मिला, निराश हो जाना। क्यों निराश होना है? क्योंकि जीवन में सब बह रहा है और एक दिन शरीर का अंत होना है। चाहा मैंने मेरा बेटा अच्छा पढ़ ले, चाहा मैंने मेरी पत्नी मान ले बात, मैं चाहती हूँ मेरा पति ऐसे चले, चाहा ठीक है, पर ना चला तो। तो ये जब तक हम समझेंगे नहीं कि जीवन का ये पूरा खेल क्या है, कि जन्म क्यों हुआ है भाई, ये जिंदगी है क्या, इतनी मेहनत करने के बाद भी रिजल्ट नहीं मिला जो मैं चाहता था, क्यों जो सा मेरा एक बेटा अच्छा कर रहा है, मेरा दूसरा बेटा नहीं कर पा रहा, क्यों मेरी पत्नी ऐसे मेरे साथ चलती है, क्यों मेरा पति मेरे साथ ऐसे चलता है। भाई जो भी मिल रहा है टेम्परेरी है, घर टेम्परेरी, गाड़ी टेम्परेरी, बैंक बैलेंस टेम्परेरी, संबंध टेम्परेरी, मृत्यु के साथ फिर खत्म, फिर आगे बढ़ जाओगे। You are passenger in this body, इस शरीर में तुम यात्री हो, इन्होंने यही कहा है। तो किसी चीज की पकड़ो मत, मिल गया तो मौज लो, नहीं मिला तो रुष्ट मत हो, कहीं कोई कमियां रह गई एनालाइज करो उसको, विश्लेषण करो और फिर अगली बार नहीं हो ऐसा, कोशिश करो। दुखी क्यों होना है? दुखी होकर भी तो तुम वापस रिलैक्स में आते ही हो, जो हो गया सो हो गया। यही सब कहा सभी इन भगवता उपलब्ध लोगों ने यही बताया जीवन का ज्ञान कि जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, जो हुआ अच्छा ही हुआ और जो होगा अच्छा ही होगा। यही कहा कृष्ण भगवान ने, यही कहा राम जी ने कि होई है वही जो राम रची राखा, जो लिखा है भाई। यही जीसस कहते हैं टोटल एक्सेप्टेबिलिटी, यही महावीर कहते हैं अपने पे हिंसा मत करो, अहिंसा परमो धर्म। कि अपने को दुखी क्यों कर रहे हो भाई? जन्म से मृत्यु का खेल समझ में आ जाए तो हम यहाँ पर पूरा रिलैक्स में हो जाएंगे, नहीं तो फिर वही हमें मालूम है जीवन क्या खेल खेल रहा है। हमने इच्छा की, इच्छा पूरी नहीं हुई, दुखी हो गए भाई कि यार ये क्या हो गया। और फिर जब कोई अपने को अपने में ही कहीं रिजर्व कर लेता है, जैसे हम देखते हैं एक बंद कमरे में ही बैठ गया। आज हमारे नौजवान देखो अपने को बंद कर लेंगे, कमरों में बैठा लेंगे और वो बात करना पसंद नहीं करेंगे, और कहीं ना कहीं फिर उनको बात करो तो गुस्सा, फिर क्रोध आ जाएगा, एंगर, एकदम गुस्सा। हम कहेंगे भाई क्या हुआ, हमने तो कुछ कहा ही नहीं, आपने जो चाहा हमने दिया, माँ बाप अपनी ओर से बेस्ट कर रहे हैं, बच्चे गुस्से में आ गए। अब वो गुस्से में आए घर में, फिर वो गुस्सा जो है बढ़ता है बढ़ता है, फिर क्या होता है, चिंताएं शुरू हो जाती हैं, एंजाइटी जिसको कहते हैं, चिंताएं शुरू होती हैं, बच्चा सही बात नहीं कर रहा, ये ऐसा हो रहा है, क्या करें क्या करें। लास्ट में फिर हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं, डॉक्टर कहता है भाई ये तो एंजाइटी है। एंजाइटी आजकल एक नया शब्द है, एंजाइटी जो है उसके अंदर अटैक हो रहा है, चिंता का भी अटैक, यानी एंजाइटी यानी चिंता इतनी चोट दे रही है कि बर्दाश्त नहीं हो रही, और फिर कहीं ना कहीं दवाई ले रहे हैं, फिर करते करते वही चिंता एक दिन डिप्रेशन में बदल जाती है। चिंता का रूट नहीं देखा, चिंता का कारण नहीं खोजा, माइंड जो है इस शरीर को चला रहा है और सब सेंसेशंस आ रही हैं जो उनका रिजल्ट जो है माइंड से आता है, मस्तिष्क से।
और उससे अगर हम समझे ही नहीं बाहर की पूरी थ्योरी को कि खेल क्या है, समझ में नहीं आया तो हम दुखी होंगे, परेशान होंगे, अशांत होंगे। तो इसके लिए जीवन को जानना बहुत जरूरी है कि इच्छा करना ठीक, परंतु इच्छा में आसक्ति करना, अटैच हो जाना फल के साथ, ये कहीं हमारे को निराश कर देता है। मिल जाता है थोड़ी सी खुशी, फिर आती पीछे निराशा, फिर इसके बाद नहीं होता कुछ ज्यादा, निराशा बढ़ जाती है तो क्रोध बढ़ जाता है, फिर हम कैसे भी गुस्सा करते हैं, करते करते चिंताएं बढ़ जाती हैं, फिर अवसाद आ जाता है, डिप्रेशन, और फिर जीवन बहुत एक चक्रव्यूह में चला जाता है, लूप जिसको कहते हैं। फिर घर में अगर मान लो कोई भी ऐसा हो तो दूसरा घर में परिवार में जाएगा तो वो भी दुखी, काम से पहुंचे घर में देखा एक है दूसरा, तो एज द कंपनी ऐसा ही कलर कभी चढ़ता है, तो इसी से फिर माइंड की हेल्थ खराब हो जाती है, Mental health जिसको कहा। तो हमें पहले जीवन को जानना है ताकि हम अपनी यात्रा में इस सारे खेल के बाहर निकल सकें। और तुम्हारा जीवन इतना अच्छा है, परमात्मा ने सब कुछ दिया है, तो हम खुश रह सकते हैं, बहुत ही मौज ले सकते हैं अगर हम इस जीवन के रहस्य को समझ जाएं। फिर घर में खुशहाली होगी, समाज में खुशहाली आएगी, देश में खुशहाली आएगी, विश्व में खुशहाली आएगी, एक फुलवारी बनेगी। अब देखो जो बहुत अवसाद में आज बच्चे बैठे हैं तो कुछ कर ही नहीं पा रहे, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर हम सिर्फ दवाइयों के भरोसे चलेंगे तो जीवन खिलेगा नहीं। हमारे को प्रकृति से जुड़ना है, पांच तत्वों का ये शरीर है, इसके ज्ञान को लेना है। तो ये शरीर जैसे जैसे प्राकृतिक होगा, जीवन में मौज बढ़ती जाएगी, हमारा मन स्वस्थ होगा, जीवन आनंदमय होगा, तो हर पल जो है जहां भी जाएंगे मस्ती मौज रहेगी, खुशहाली रहेगी। और हमारा मानसिक स्वास्थ्य सिर्फ इसी पर निर्भर है कि हम अपने को जानें। तो जीवन की सारी चिंताएं, सारे तनाव, क्रोध का आना, ये सब खत्म हो जाएगा और ये अवसाद तो फिर बहुत दूर छूट जाएगा और पूरी प्रकृति भी आपके साथ नाचेगी, मौज में आएगी। इसलिए आनंद में रहो। अभी देखिए, अगर आप जीवन में हताश हो जाते हैं, चिंताओं में डूबे हैं, तो कैसे होता है कि हमारे जीवन में कुछ भी होता है, शरीर से अगर कुछ हुआ तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं कि शरीर में पेट में दर्द हो गया, सिर में दर्द हो गया, कुछ भी तकलीफ आती है हम डॉक्टर के पास भागते हैं। ऐसी जीवन में जब निराशा यानी मस्तिष्क में कोई चिंताएं भर जाती हैं तो जीवन में हमारे को इससे कहीं अपने को आइसोलेट यानी एकांत में नहीं कर जाना है, तो हम बाहर निकले समाज में। कोई ऐसा हो जीवन में जो तुम्हारा गाइड है, जिसको हम कहते हैं जीवन में गॉड फादर है, जिसके पास जाकर आप पूछ सकते हो कि क्या करें, क्या करें जीवन में, ये हो गया। पहले आपस में संबंधों में बात होती है, हम जाकर मिलते थे किसी से, उसकी राय मानते थे, किसी एक को बड़ा मानते थे, तो उसके अनुसार चलते थे। तो कमरों में बंद नहीं बैठ जाना है, बाहर निकलो थोड़ा। शरीर को ऐसे होता है कि हम खेलते कूदें, समाज से डिस्कनेक्ट नहीं करना है। जो आजकल बच्चे डिस्कनेक्ट कर जाते हैं, तो बाहर जाएं, हम किसी से मिलें, किसी की गाइडलाइन लें, उसे फॉलो करें, कहीं पर भी अपने को अंदर बंद कमरों में ना रखें। तो फिर क्या है कि हम कहीं जीवन से जुड़ सकते हैं। बंद कमरों में बैठने से हम सोचे मोबाइल से या हम कंप्यूटर से बैठकर पूरा जीवन कमरों में निकालेंगे तो नहीं, कहीं ना कहीं निर्जीव है वो, जीव तो बाहर ही है। तो जो कम्युनिकेशन, अपना संवाद बाहर किसी से रहे, कभी भी बंद कमरों में मत बैठो, समाज में आपस में इंटरेक्शन करो। तो जीवन का ये जो अंदर चिंता आती है, हताशा आती है, कहीं अवसाद कभी आ जाता है, तो आप इससे मुक्त होंगे और हर पल मौज मस्ती में रहोगे।
कैसे रहें मानसिक रूप से स्वस्थ, अभी आप सुन रहे थे मास्टर Sh Rajesh Kamra को, जो Life Coach और Motivational Speaker हैं।
आप सुन रहे हैं कार्यक्रम स्वास्थ्य पत्रिका हमारी सेहत।
श्रोताओं, हर मनुष्य का व्यक्तित्व भिन्न होता है, ये तो आप भी मानते होंगे। पर्सनालिटी एक संरचना है जो आपस में जुड़े व्यवहार, दिमागी और भावात्मक पैटर्न को इकट्ठा करती है, जिसे जीवन के विभिन्न आयाम मिलकर परिभाषित करते हैं। पर्सनालिटी डिसऑर्डर या व्यक्तित्व विकार से ग्रसित व्यक्ति को परिस्थितियों और लोगों को समझने और उनसे रिलेट करने में परेशानी होती है। इसके कारण, प्रकार और अन्य बातों को समझने के लिए सुनिए भेंटवार्ता व्यक्तित्व विकार कारण और प्रकार। मनोवैज्ञानिक Dr Yogesh kumar से बात कर रही हैं Anita Dubey.
Akashvani के स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है सर। नमस्कार सर, आपसे पहले जानना चाहते हैं कि विकार होता क्या है।
नमस्कार। आमतौर पर हम पर्सनैलिटी को शख्सियत एवं व्यक्तित्व कहते हैं। अगर हम पर्सनैलिटी को व्यापक ढंग से परिभाषित करें तो हम कह सकते हैं कि व्यक्तित्व व्यक्ति की जन्मजात तथा अर्जित स्वभाव, मूल प्रवृत्तियों, भावनाओं तथा इच्छाओं आदि का योग है। यदि व्यक्ति के आंतरिक अनुभव और व्यवहार अक्सर उस संस्कृति में रहने वाले बाकी लोगों से भिन्न होते हैं तो हम कह सकते हैं कि वह व्यक्ति पर्सनैलिटी डिसऑर्डर या व्यक्तित्व विकार से ग्रस्त है।
तो सर, हमें कैसे पता चलेगा कि पर्सनैलिटी डिसऑर्डर से जो पीड़ित व्यक्ति है उसका रवैया कैसा होता है?
देखिए, पर्सनैलिटी डिसऑर्डर वाले लोगों को आमतौर पर दूसरों के साथ रहने और अपनी संस्कृति या कल्चर के हिसाब से रोजमर्रा के कामों को करने में समस्या होने लगती है। आमतौर पर ऐसे लोग मानते हैं कि उनके सोचने और व्यवहार करने का तरीका पूरी तरीके से सामान्य है, इसलिए ऐसे लोग अपनी सोच और व्यवहार को कंट्रोल करने की अथवा बदलने की कोशिश नहीं करते और अपने हालात के लिए दूसरों को ही अपना दोषी ठहराते हैं। उनका ये व्यवहार और दृष्टिकोण अक्सर उनके रिश्तों में समस्या उत्पन्न करता है, सामाजिक मेलजोल, ऑफिस या स्कूल में उनके लिए समस्या खड़ी करता है। धीरे-धीरे ये व्यक्तित्व विकार वाले लोग अन्य लोगों को भी खुद से अलग-अलग महसूस करते हैं और सामाजिक रूप से एकाकी होते जाते हैं। इसमें एक बात और है कि अगर ये लंबे समय तक ये स्थिति रहे तो डिप्रेशन और एंजाइटी का कारण बन सकती है।
अब मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी सर कि व्यक्तित्व विकार जो होते हैं इनके प्रकार भी होते होंगे या, या एक ही प्रकार का होता है?
जी जी बिल्कुल, जो है क्योंकि पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के लक्षणों को देखते हुए DSM-5 ने इन डिसऑर्डर को तीन समूह में बांटा है। Cluster A, B and C में बांटा गया है। क्लस्टर ए में तीन प्रकार के Personality Disorders आते हैं। जो तीन डिसऑर्डर्स हैं, इसमें पहला है पैरानॉइड Personality डिसऑर्डर। तो एक ये गंभीर मेंटल डिसऑर्डर होता है जिसमें व्यक्ति एक प्रकार के पागलपन का शिकार हो जाता है। व्यक्ति उस बीमारी में दूसरे लोगों पर बेवजह शक करता है। उसके मन में हर व्यक्ति को लेकर एक अलग प्रकार का विश्वास रहता है।
जी।
दोस्त, परिवार के लोगों और जीवन साथी पर भी भरोसा नहीं कर पाता है। काल्पनिक रूप से खुद को धोखे का शिकार समझता है और ऐसा मानकर गुस्से से भर जाता है। अक्सर वयस्क होने के प्रारंभिक दिनों में लोग इस बीमारी का शिकार होते हैं और ये बीमारी महिलाओं की वजह मेल्स में अधिक पाई जाती है।
तो सर, हम लोग तो आसपास देखते हैं कि हमें तो वो नॉर्मल ही लगेंगे। कोई भी व्यक्ति आता है तो हमें लगेगा ये तो नॉर्मल है, लेकिन उनके अंदर ये व्यक्तित्व जो विकार है वो पनप रहा होता है।
अगर उनके लक्षणों पर ध्यान दिया जाए तो हमें धीरे धीरे पता चलता है कि ये जो है पर्सनैलिटी डिसऑर्डर का शिकार है ये व्यक्ति। अब जैसे हम दूसरा है स्किज़ॉइड Personality डिसऑर्डर। स्किज़ॉइड Personality डिसऑर्डर से ग्रस्त व्यक्ति अकेले रहना पसंद करता है। वह करीबी रिश्ते नहीं बनाते, यहाँ तक कि परिवार के साथ भी नहीं। वह अपने साथी के साथ भी यौन संबंधों की बहुत कम या बिल्कुल भी इच्छा नहीं रखते। यह लोग इमोशनल ड्राई होते हैं। इनकी प्रशंसा एवं आलोचना पर उदासीन प्रतिक्रिया होती है। चाहे आप इनकी एडमायरेशंस करिए, चाहे इनको क्रिटिसाइज करिए, ये बिल्कुल इंडिफरेंट रहते हैं। आगे जो है इसके जो टाइपल Personality Disorders है, इससे ग्रस्त व्यक्ति दूसरे लोगों पर बेवजह शक करता है। दूसरे व्यक्ति के प्रति हमेशा अविश्वास रहता है। ऐसा व्यक्ति अकेलापन पसंद करता है, अजीबोगरीब तरीके से कपड़े पहनता है और बात करता है, अपने आप से बात करता है। इस डिसऑर्डर से ग्रस्त व्यक्ति ये भ्रम पाल लेता है कि उसके अंदर एक मैजिक पावर है।
सर, ये तो हुआ क्लस्टर ए के बारे में, और अब हम आपसे जानना चाहेंगे क्लस्टर बी में किस प्रकार से लक्षण होते हैं और उनको हम कैसे व्यक्ति के अंदर देखें।
क्लस्टर बी में चार Personality Disorders आते हैं। इसमें से एक है एंटी सोशल Personality डिसऑर्डर। इससे ग्रस्त व्यक्ति के कार्य शोषणकारी, लापरवाह, चालाकी भरे और कभी-कभी आपराधिक होते हैं। क्लस्टर बी का दूसरे में आता है बॉर्डर लाइन Personality Disorders, और इससे जो ग्रस्त व्यक्ति के मूड, छवि और व्यवहार में तेजी से बदलाव आने की दिक्कतों से जुड़ी मानसिक समस्या है ये। ऐसे मरीज कभी कोई एक निर्णय नहीं ले पाते, किसी एक चीज का चुनाव करना इनके लिए कठिन होता है। इनके रिश्ते बहुत तेजी से बनते बिगड़ते हैं। लंबे समय तक कोई भी रिश्ता बनाए रखना इनके लिए कठिन होता है। इस कारण इनकी मैरिज भी सक्सेसफुल नहीं होती।
और इसी में तीसरा आता है हिस्ट्रियोनिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर। असल में हिस्ट्रियोनिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर एक ऐसी मानसिक स्थिति है जहां किसी व्यक्ति को हमेशा सबका ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करने की इच्छा रहती है। ऐसे तो ये इच्छा हम सभी के मन में रहती है कि हम एक दूसरे का ध्यान आकर्षित करें, पर ये डिसऑर्डर का जन्म तब लेती है जब कोई अपनी और सबका ध्यान आकर्षित करने के लिए बहुत ही नाटकीय और अनुचित व्यवहार करने लगता है।
हाँ। वो केंद्र अपने आप को केंद्र बनाने में लगे रहते हैं।
जी जी जी, बहुत ड्रामेटिक ढंग से और बड़ा कई ऐसा व्यवहार करता है जो सोशली एक्सेप्टेबल नहीं होता है।
जी। हम्म।
और इससे पीड़ित लोग अपने रूप रंग को लेकर हद से ज्यादा चिंतित रहते हैं। ये लोग अटेंशन पाने के लिए आत्महत्या करने की भी कोशिश कर डालते हैं। आज समाज में पूरी अगर हम पॉपुलेशन की बात करें, हमें इतना ज्ञात नहीं हो पा रहा है, फिर भी जो शोध है इस पे Personality Disorders पे जितनी भी सामने आई हैं, तो अब तक ये माना जा रहा है कि कुल आबादी का अगर हम 10% देखें तो 10% लोग जो हैं वो पर्सनैलिटी डिसऑर्डर से ग्रस्त हैं। एक डिसऑर्डर और रहता है क्लस्टर बी में, नार्सिसिस्टिक Personality Disorders है। नार्सिसिस्टिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर एक ऐसी मानसिक स्थिति है जिसमें एक इंसान खुद के प्रति लगाव इतना बढ़ जाता है कि उसे सिर्फ अपनी ही चिंता रहती है और दूसरों की वे बिल्कुल परवाह नहीं करता, यानी कि जो एम्पैथी है उस व्यक्ति में बिल्कुल नहीं होती।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसा व्यक्ति पूरे तरीके से आत्ममुग्ध होता है, सेल्फ सेंटर्ड होता है।
हम्म।
ऐसे लोग खुद को दूसरों से श्रेष्ठ मानने लगते हैं और ये आशा करते हैं कि सभी उनकी प्रशंसा करें।
हम्म।
ऐसे व्यक्ति आलोचना बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पाते। ऐसे व्यक्ति असीमित सफलता, शक्ति, प्रतिभा, सौंदर्य, ये आदर्श प्रेम की कल्पनाओं में व्यस्त रहते हैं।
हम्म।
इनको विश्वास है कि ये लोग बहुत ही विशेष हैं और अद्वितीय हैं और उन्हें केवल अन्य विशेष या उच्च स्थिति वाले लोग या संस्थाएं ही समझ सकती हैं। आम आदमी उनको समझ भी नहीं सकता है।
तो सर अब हम जानना चाहेंगे क्लस्टर सी में जो है वो किस प्रकार के पर्सनैलिटी डिसऑर्डर आते हैं और इनके क्या लक्षण होते हैं?
क्लस्टर सी में तीन Personality Disorders आती हैं। इसमें से एक है अवॉइडेंट पर्सनैलिटी डिसऑर्डर। इस विकार से ग्रसित व्यक्ति में आत्मविश्वास की कमी होती है। यह व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति से मिलने या बात करने में कतराता है। विकार से पीड़ित लोगों के मन में ये डर रहता है कि कहीं किसी कारणवश लोग इन्हें एक्सेप्ट ना करें, यानी रिजेक्शंस का डर इन्हें बहुत सताता है।
निगेटिविटी बहुत रहती है माइंड में।
जी जी, ऐसे व्यक्ति सामाजिक एवं व्यावसायिक गतिविधियों से दूर रहते हैं। और इसी में दूसरा आता है डिपेंडेंट पर्सनैलिटी डिसऑर्डर। जैसा कि हम जानते हैं कि सामाजिक जीवन में मैम परस्पर निर्भरता स्वाभाविक है। खाने पहनने से लेकर घूमने फिरने और शादी से लेकर कैरियर जैसे मामलों में अधिकतर लोग अपने माता पिता, भाई बहनों या करीबी दोस्तों से अक्सर सलाह लेते हैं। इसमें कुछ गलत नहीं है।
जी।
समस्या तब शुरू होती है जब कोई व्यक्ति अपने हर कार्य के लिए दूसरों की सलाह पर निर्भर हो जाए। कोई भी निर्णय लेने से पहले उसे बहुत घबराहट महसूस होती है और वह अपनी मर्जी से कोई भी कदम नहीं उठा पाता। तो ऐसी स्थिति चिंताजनक मानी जाती है। ऐसी आदतों की वजह से किसी भी व्यक्ति को भविष्य में डिपेंडेंट पर्सनैलिटी डिसऑर्डर जैसी मनोवैज्ञानिक समस्या हो सकती है। डिपेंडेंट पर्सनैलिटी डिसऑर्डर से ग्रस्त व्यक्ति संबंध खराब होने के डर से दूसरों की हर बात मान लेते हैं। दूसरे व्यक्ति द्वारा शारीरिक एवं मानसिक रूप से किए जा रहे बुरे बर्ताव को भी सहन करते रहते हैं। तीसरा होता है ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। इस विकार से ग्रसित लोग नियमों और कानूनों को सनक की हद तक पालन करते। ये लोग पूर्णतावादी होते हैं, यानी कि परफेक्शनिस्ट होते हैं। किसी भी प्रोजेक्ट एवं काम को वे परफेक्शन के साथ करते हैं। अच्छा, इसमें समस्या तब आती है मैडम कि जब परफेक्शन हासिल न होने पर वह बेहद असहज महसूस करते हैं और अपनी इसी सनक के कारण निजी संबंधों की उपेक्षा भी करते हैं।
तो इसके कारण क्या है सर?
व्यक्तित्व विकार के सटीक एवं ठोस कारण अभी तक ज्ञात नहीं है। हालांकि शोधों से ये स्पष्ट हुआ है कि अनुवांशिक वजह, वातावरण, संस्कृति और सामाजिक परिवेश इसमें एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसमें से सबसे प्रमुख है बचपन में लगा कोई आघात। जिन व्यक्तियों ने बचपन में उपेक्षा या इसके विपरीत बेहद संरक्षित माहौल, जिसे कहते हैं कि ओवर प्रोटेक्टिव माहौल, कभी क्या पेरेंट्स जो होते हैं बच्चों को लेकर बहुत ही ओवर प्रोटेक्टिव भी हो जाते हैं, तो वो माहौल भी सही नहीं होता और वो जो है पर्सनैलिटी डिसऑर्डर का कारण बनता है। इसके अतिरिक्त है बचपन में अगर शारीरिक प्रताड़ना है, भावनात्मक प्रताड़ना है और या बच्चे का यौन उत्पीड़न हुआ है या पेरेंट्स का तलाक हो जाता है, पेरेंट्स की मृत्यु हो जाती है या बचपन में किसी व्यक्ति को परिवार का खराब माहौल मिलता है, तो ऐसी दिक्कतों का सामना करने वाले जो लोग होते हैं उनमें व्यक्तित्व विकार की संभावनाएं बढ़ जाती हैं।
सर, अभी आपने कहा अनुवांशिक, तो सर मैं आपसे पूछना चाहूंगी, तो क्या किसी के माता-पिता को अगर ये लक्षण दिखते हैं तो क्या ये जरूरी है कि उनके बच्चों में भी ये लक्षण होंगे आगे, या ये विकार से वो ग्रस्त हो सकते हैं, ऐसा कुछ?
देखिए, संभावना बढ़ जाती है। जब भी हमारे पास कोई मरीज आता है तो हम इसलिए उसका पास्ट हिस्ट्री ज़रूर चेक करते हैं कि उनके कोई करीबी रिश्तेदार में या उनकी फैमिली में ऐसा केस तो नहीं है। हाँ, पर ये बिल्कुल नहीं है कि अगर किसी के परिवार में कोई पर्सनैलिटी डिसऑर्डर से ग्रस्त है तो आने वाली जनरेशन में भी पर्सनैलिटी डिसऑर्डर होगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। हाँ, पर संभावना बढ़ जाती है।
ये तो हमने विकार के प्रकार जान लिए, विकार भी जान लिया, बीमारी और बीमारी के लक्षण, और अब हम आते हैं इसके उपचार पर।
देखिए, पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के उपचार प्रकार और गंभीरता के आधार पर भिन्न हो सकते हैं। इसमें साइकोथेरेपी और दवाएं शामिल हो सकती हैं। साइकोथेरेपी या मनोचिकित्सा पर्सनैलिटी डिसऑर्डर को मैनेज करने में मदद कर सकती है। इलाज के दौरान डॉक्टर आपकी स्थिति, भावनाओं और विचारों पर चर्चा कर सकता है। ये आपको अपने लक्षणों और व्यवहारों को मैनेज करने के तरीके के बारे में नया नजरिया दे सकता है। ये वही कारण और व्यवहार हैं जो आपके दैनिक जीवन में मुश्किलें खड़ी करते हैं। साइकोथेरेपी की मदद से लोग तनाव को मैनेज करना और रिश्तों को सुधारना सीखते हैं और ज़रूरत पड़ने पर कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी की मदद से साइकोथेरेपिस्ट व्यक्तित्व विकार से ग्रस्त व्यक्ति की नकारात्मक सोच के पैटर्न को बदलने की सीख देता है। इसकी वजह से वह रोजमर्रा की चुनौतियों से बेहतर तरीके से सामना कर सकता है। दवा पार्टिकुलर Personality Disorders के उपचार के लिए नहीं है, पर हालांकि कुछ खास प्रकार की दवाएं विभिन्न पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के लक्षणों को कम करने में सहायता कर सकती है। जैसे अवसाद रोधी दवाएं हैं, एंटी डिप्रेसेंट हैं, ये उदास मनोदशा, क्रोध या आवेश में सुधार करने में मदद कर सकती हैं।
अच्छा सर।
मूड स्टेबलाइजर्स भी दिए जा सकते हैं, ये मूड स्विंग को रोकते हैं, चिड़चिड़ापन या आवेग को रोकते हैं। एंटी साइकोटिक मेडिसिन्स दी जा सकती हैं, उन लोगों के लिए हैं फायदेमंद हो सकती हैं जो अक्सर वास्तविकता के साथ अपना संपर्क खो देते हैं। एंटी एंग्जाइटी मेडिकेशंस भी हैं, दवाएं हैं। और जब चिंता ज़्यादा होती है, रोगी में बेचैनी होती है, अनिद्रा होता है, इन सबको दूर करने में एंटी एंग्जाइटी मेडिकेशन दिया जा सकता है। और एक डॉक्टर मनोरोगी को अस्पताल में भर्ती होने की भी सिफारिश कर सकता है यदि वह रोगी में आत्म नुकसान या आत्मघाती व्यवहार का पता लगाता है।
अच्छा सर।
मेरी सभी से ये विनती है कि डॉक्टर की, मनोचिकित्सक की सलाह के बाद ही दवाई लें, क्योंकि इसके जो लक्षण होते हैं बीमारियों के बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होते हैं और आप बिना परामर्श के जो है अपनी मर्जी से दवाइयाँ ना लें।
तो सर आप मुझे एक बात बताइए, आपने हमें लक्षण भी बता दिए, उपचार भी बता दिए। मान लीजिए कोई इस बीमारी से ग्रस्त है, कोई व्यक्ति, और वो दवा नहीं लेना चाह रहा, तो उसको हम वो दवा कैसे दें?
हाँ, जहाँ अगर हमें लगता है कि इनके लिए मूड स्टेबलाइज़र देना बहुत ज़रूरी है क्योंकि चिड़चिड़ापन और इनमें आवेश बढ़ता जा रहा है मरीजों में, तो हम मिक्स करके भी दे सकते हैं और उसे ऐसे स्थिति में ला सकते हैं कि वो हॉस्पिटल जाने के लिए तैयार हो जाए।
तो इतनी सारी बातें करने के बाद सर, अब आप हमें बताइए हमारे श्रोताओं को कि अपने आसपास जो है वो क्या योगदान दें इस बीमारी से दूर रहने के लिए।
नहीं, सभी लोगों से मेरा अनुरोध है कि वो योग से जुड़ें, किसी ना किसी अपने जीवन में कोई ना कोई हॉबी कल्टीवेट करें, चाहे वो सिंगिंग की हो, चाहे वो आप फुटबॉल खेलें, कोई भी किसी भी तरीके का आउटडोर गेम्स खेलें और परस्पर मेल मिलाप से रहिए और मादक द्रव्यों का सेवन ना करें कभी। अगर कभी तनाव होता है तो अपनी अंदर जो भी चल रहा है वो अपने किसी साथी को, अपने किसी दोस्त को आप ज़रूर बताएं और कभी जो है एकाकी जीवन की तरफ कभी ना जाएं, तो आप देखेंगे आप इन सब चीज़ों से बच सकते हैं।
इसी के साथ मैं योगेश जी का शुक्रिया करती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया योगेश जी, आप हमारे स्टूडियो में आए, श्रोताओं को इतनी अच्छी जानकारी दी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार मैम।
व्यक्तित्व विकार, कारण और प्रकार। अभी आप ये भेंट वार्ता सुन रहे थे। मनोवैज्ञानिक Dr Yogesh kumar से बात कर रही थी Anita Dubey. इसी के साथ आज की स्वास्थ्य पत्रिका हमारी सेहत समाप्त होती है। फिर मिलेंगे अगली बार, तब तक के लिए स्वीकार करें हमारा नमस्कार।
अभी आप Akashvani दिल्ली से सुन रहे थे कार्यक्रम स्वास्थ्य पत्रिका हमारी सेहत। कार्यक्रम की प्रस्तुतकर्ता थी Shalini Mittal.